हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए चकली की रेसिपी लेके आई हूँ। ये एक healthy चकली है, इसमें मैदे का इस्तेमाल नहीं हुआ है और बहुत ही क्रिस्पी और अच्छी बनकर तैयार हुई हैं। आप इसको ज़रूर बनाइए। सबसे पहले एक बर्तन में एक गिलास पानी लिया है मैंने, उसको अच्छी तरह से ढककर उबाल लेंगे। जैसे ही उसमें उबाल आएगा उसके अंदर अपने स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। मैंने एक चम्मच भरकर नमक डाला है। एक चम्मच अजवाइन को हाथ से क्रश करके डालेंगे, जिससे इसका फ्लेवर अच्छा आता है। उसके बाद एक चम्मच काले तिल डाल रही हूँ मैं और एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। तिल की क्वांटिटी इतनी ही रखनी है, नहीं तो चकली के टूटने के चांसेस होते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो एक चम्मच भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच भुना हुआ जीरा डाला है, वन फोर्थ चम्मच हींग पाउडर डाला है और आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल के सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देंगे और एक उबाल आने देंगे। अब इसके अंदर दो कप चावल का आटा डाल रही हूँ मैं। इसको साथ साथ मिलाते जाएँगे। दो कप चावल का आटा डालने के बाद मैं तीन चम्मच बेसन के डाल रही हूँ। दो चम्मच गेहूँ के आटे के डाल रहे हैं। इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। दो चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा घी नहीं डालना है। उसके बाद इसको ढक के रख देना है। जब ये हल्का गुनगुना रह जाएगा तब हम इसको बड़े बर्तन में निकाल कर इसका आटा लगा लेंगे। इस स्टेज पर मैं इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ और सब चीज़ों को दोनों हाथ से मसल के अच्छी तरह से क्रम्बली कर लेना है। जैसे ब्रेड क्रम्स होते हैं, इसका टेक्सचर वैसा हो जाना चाहिए ताकि हर चीज़ अच्छी तरह से पूरे आटे में मिल जाए। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसको गूंद लेंगे।
पानी बहुत थोड़ा थोड़ा ही डालना है, क्योंकि हमें इसको बहुत ज़्यादा डॉ को सॉफ्ट नहीं करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। डॉ को कंबाइन करने के बाद थोड़ा सा गूंदा है हमने तो देखिए हमारा अभी डॉ ऐसे ब्रेक हो रहा है और इसमें कट्स आ रहे हैं। हमें ऐसा टेक्सचर नहीं चाहिए, हम इसे वापस से और गूंदेंगे। एक चम्मच पानी और डालूँगी मैं और अच्छे से मसलते हुए इसको तीन चार मिनट इसको अच्छी तरह से गूंदेंगे और हल्का सा हाथ में घी लगा लेंगे और इसको साइड में रोल करके रख देंगे। अब हम चकली बनाने वाली मशीन को तेल से ग्रीस कर लेंगे। तलने के लिए मैं मूंगफली का तेल ले रही हूँ। रिफाइंड ऑयल मैं यूज़ नहीं करती हूँ। मूंगफली के तेल को ही हम इसके मशीन के अंदर भी लगा देंगे और डो को रोल करके इसके अंदर भरते जाएँगे। मशीन को बंद करने के बाद हम एक बर्तन में चकली को बना लेंगे। इस तरह से गोल घुमाते हुए हम जितना साइज़ चाहिए उतना हो जाएगा तो हम इसको डॉ को तोड़ देंगे और कॉर्नर को उसके साथ अटैच कर देंगे ताकि हमारी चकली फ्राई करते समय खुले नहीं। इस तरह से हम सब चकली बना लेंगे और थोड़ी देर के लिए पाँच सात मिनट के लिए इसको हवा में रख देंगे ताकि ये थोड़ा ड्राई हो जाए। बहुत ही अच्छी चकलियाँ बन रही हैं। देखिए देखिए शेप बिल्कुल अच्छी आ रही है इसमें। व्यूवर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ like, share और subscribe करिए। अब हम कढ़ाई में मूंगफली के तेल को गरम कर लेंगे। ऑयल मैंने मीडियम मीडियम हीट पर रखा है। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं रखना है। एक बार में सात से आठ चकली हम आराम से फ्राई कर सकते हैं, लेकिन एक बार डालने के बाद इसको जल्दी से हिलाना नहीं है। जब एक साइड इसकी ठीक तरह से पक जाएगी तब हम इसको हल्के हाथ से पलटेंगे। आप देख सकते हैं मेरी एक भी चकली बिल्कुल टूटी नहीं है। ये देखिए, ऑयल हमारा बिल्कुल क्लीन है, एक भी चकली हमारी ब्रेक नहीं हुई है।
प्रॉपर आटा लगाने, गूंदने, उसको अच्छी बाइंडिंग करने, उसको अच्छी तरह से मथने से हमारी चीज़ एकदम परफेक्ट बन के तैयार होती है। आप देख सकते हैं, हल्का गोल्डन कलर आ जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे, क्योंकि बाहर निकालने के बाद भी इसका कुकिंग प्रोसेस चलता रहता है। इस प्रकार से हम सब चकली को तलकर तैयार कर लेंगे। घर की चीज़ खाने से हम बाहर की पैक्ड चीज़ों से बच सकते हैं। और चाय नाश्ते में इसको सर्व करिए। बहुत ही स्वादिष्ट ये चकलियाँ बनकर तैयार हुई हैं। और 2 कप चावल का आटा और जो मैंने क्वांटिटी आपको बताई है, बहुत सारी बन गई हैं इसमें। इसे खाइए और इसका।